हाय एवरीवन, सो जब भी आप लोग एक React JS वाले प्रोजेक्ट के अंदर test cases लिखते हो तो उनको रन करने के लिए आपके पास कुछ Options होते हैं। जैसे कि मान लो आपने 20 फाइल्स लिखी हैं टेस्टिंग के लिए और आप किसी एक स्पेसिफिक फाइल को रन करके देखना चाहते हो, सारी की सारी फाइल्स को रन करना नहीं चाहते एक साथ, तो उसके लिए आपको एक अलग से ऑप्शन मिल जाएगा। और एक स्पेसिफिक फाइल के अंदर अगर आपने 20 test case लिखे हैं ना और उनमें से किसी एक test case को आप रन करके देखना चाहते हो तो उसके लिए भी आपको ऑप्शन मिल जाएगा। अगर आपको फेल्ड test case run करके देखने हैं उसके लिए भी आपको ऑप्शन मिल जाएगा। और भी बहुत सारे Options होते हैं, उसके बारे में अभी बताऊंगा, बट उससे पहले ना हो सकता है कि आपके दिमाग में क्वेश्चन आ रहा हो कि इतने सारे ऑप्शन देने की कहाँ जरूरत है, सारे के सारे test cases को एक साथ ही रन कर दो ना, दिक्कत कहाँ आ रही है। देखो दिक्कत यह है कि आप एक अगर बहुत बड़े प्रोजेक्ट के लिए test cases लिख रहे हो जिसके अंदर मान लो 100, 150 या 200 टेस्टिंग वाली फाइल्स हैं, अब उनको एक साथ रन करोगे ना तो आउटपुट आने में, रिजल्ट आने में टाइम लग सकता है। अब ये 2 मिनट भी हो सकता है, 10 मिनट भी हो सकता है, 20 मिनट भी हो सकता है, 30 मिनट भी हो सकता है, डिपेंड कि आपने कितने test cases लिखे हैं, कितनी फाइल्स हैं और उनके अंदर कैसा कोड लिखा हुआ है। ऑलराइट, अब इन सब से बचने के लिए हम लोग Options का यूज करते हैं। मान लो आपने पूरे प्रोजेक्ट में चेंज ही नहीं करे, आपने किसी एक या दो कंपोनेंट में या फिर एक या दो फाइल के अंदर चेंजेस करे हैं, तो पूरे प्रोजेक्ट के test cases क्यों रन करने हैं, उन स्पेसिफिक फाइल के test cases run करके देख लो, राइट। सो इसीलिए हमारे पास ये Options अवेलेबल होना जरूरी है। अब बात करते हैं क्या-क्या Options होते हैं और कैसे इनको हम लोग चेक कर सकते हैं, इनको यूज कर सकते हैं। सबसे पहले बात करेंगे कि अगर एक स्पेसिफिक टेस्ट वाली फाइल को रन करना हो तो वो कैसे कर सकते हैं। हमारे पास watch Mode क्या होता है, और अगर हमें ये चेक करना है कि कितने test cases फेल हुए हैं और जो फेल्ड test cases हैं उन्हीं को दोबारा से रन करके दिखाओ, तो वो हम लोग कैसे कर सकते हैं। और अगर एक साथ पूरे प्रोजेक्ट के test cases हमें बाय डिफॉल्ट रन करने हो तो वो कैसे कर सकते हैं। वॉट जो watch Mode होता है अगर उसको हटाना हो, क्विट करना हो तो वो कैसे कर सकते हैं। टेस्ट वाली फाइल के अंदर फिल्टर कैसे लगा सकते हैं। फिल्टर से मेरा मतलब ये है कि मान लो आपके पास 20 फाइल्स हैं, 20 फाइल लिखी है आपने टेस्टिंग के लिए, आप 3-4 फाइल को या फिर किसी स्पेसिफिक कीवर्ड के बेस के ऊपर फाइल को फिल्टर आउट करके उनको रन करना चाहते हो तो वो कैसे कर सकते हो। और फिल्टर जो है ना वो फाइल के ऊपर ही नहीं, test cases के ऊपर भी लग सकता है। और test cases के ऊपर कैसे फिल्टर लगाना है उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। ऑलराइट, यहाँ पे आउटपुट वाला, यहाँ पे जो ब्राउजर वाला आउटपुट होता है वहां पे आपको कुछ नहीं दिखने वाला, जितना भी जो भी काम दिखेगा आपको टर्मिनल के ऊपर ही दिखेगा, ठीक है। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं एक नॉर्मल test case कैसे रन करते हैं तो वो बहुत सिंपल होता है। मैं सिंपली लिखूंगा और आप भी यही करते हो, npm run test। जैसे आप ये कमांड लिखोगे तो जितने भी यहाँ पे पहले आपको Options मिलेंगे, आप सिंपली ए प्रेस कर दो, जितने भी आपके test cases है ना वो अपने आप रन होके आ जाएंगे। तो इसने क्या बोला, देखो यहाँ पे इसने बताया app dot test dot J S, एक फाइल रन हुई, ठीक है। तो इसको हम लोग बोलेंगे एक सूट, और इसके अंदर कितने टेस्ट लिखे हुए थे, दो टेस्ट लिखे हुए, दोनों के दोनों पास हो गए। अब अगर इस फाइल की बात करें तो यहाँ पे डेफिनेटली एक टेस्ट लिखा हुआ है टेस्टिंग इनपुट वाला और दूसरा टेस्ट लिखा हुआ है, अ, test first, अ, react app case वाला, ये दो हैं, ठीक है, सही बात है। अब मैं चाहता हूं ना कि अगर मेरे पास एक से ज़्यादा फाइल्स हैं तो उनमें से एक ही फाइल को रन करके देखना चाहता हूँ, वो मैं कैसे कर सकता हूँ? उसके लिए मुझे एक से ज़्यादा फाइल्स भी चाहिए टेस्टिंग के लिए, तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, इस फाइल को कॉपी कर लेता हूँ एक बार के लिए, ठीक है। तो मैं सिंपली इसको कॉपी करता हूँ यहाँ से एंड देन मैं इसके अंदर अगेन इसको पेस्ट कर देता हूँ, राइट। सो इसको मैंने पेस्ट कर दिया। जैसे मैंने पेस्ट करा तो यहाँ पे दो फाइल्स बन गई। अब मैं इसका यहाँ पे नाम चेंज कर देता हूँ, इसका मैं यहाँ पे सिंपली नाम कर देता हूँ let's say other dot test dot J S. Perfect, कोई दिक्कत नहीं है। अब इसके अंदर मैं इस सबको चेक करने के लिए क्या करता हूँ, इसका नाम भी चेंज कर देता हूँ। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ other first React app test case और यहाँ पे लिख दूंगा अदर टेस्टिंग इनपुट ऐप, ठीक है। तो इससे मुझे यहाँ पे पता चल जाएगा। अब अगर मैं इसको वापस से हटा दूं, क्विट कर दूं यहाँ से, इसको क्लियर करूं, और मैं चाहता हूं ना कि देखो अगर मैं बाय डिफॉल्ट रन करने की कोशिश करूंगा फिर से, ठीक है, और यहाँ पे मैं ए प्रेस करता हूँ, यहाँ पे मैंने ए प्रेस करा तो इसने मुझे क्या बताया, इसने बोला भाई देखो दो टेस्ट केसेस पास हुए हैं, दो टेस्ट सूट्स पास हुए हैं, यानी कि दो फाइल पास हुई हैं और उनके अंदर चार टेस्ट केस लिखे हुए हैं, दो ऐप वाले के अंदर, दो अदर के अंदर। बट मैं चाहता हूं कि दो फाइल्स ना, मान लो मेरे पास बीस पच्चीस फाइल्स है, मैं बस अदर वाली फाइल को रन करना चाहता हूं, तो वो कैसे करूंगा? सिंपली सबसे पहले डब्ल्यू से यहाँ पे इसको क्विट कर दूंगा। क्विट करने के बाद मैं क्लियर करूंगा ताकि आपको आराम से दिखे, और यहाँ पे लिखूंगा npm run test और इस फाइल का नाम जस्ट अदर लिख दो, काफी है। जैसे आप अदर लिखोगे तो अदर वाली फाइल रन हो जाएगी। इसने देखो ऐप वाली फाइल को रन ही नहीं करा, other dot test dot J S इसी को रन करके दिखाया यहाँ, ठीक है। तो अगर आपके पास एक से ज्यादा फाइल्स हैं और किसी स्पेसिफिक फाइल को रन करना चाहते हो तो इस तरीके से कर सकते हो, ठीक है। अब मैं यहाँ पे फिर से इसको क्विट करता हूँ और मैं चाहता हूं अब कि जितनी भी मेरी टेस्ट केसेस हैं सारी की सारी रन हो। तो अगर मैं यहाँ पे रन करके देखूंगा तो इसने मुझे क्या करा, एक फाइल को रन करके दिखाया other dot test dot J S वाली। बाय डिफॉल्ट इसने एक ही बताई, दोनों फाइल क्यों नहीं रन करी? बिकॉज watch mode ऑन है। जो मैं यहाँ पे बताया ना मैंने, watch Mode क्या होता है, वो अगर आप थोड़ा सा नीचे जाओगे ना और यहाँ पे अगर मैं कुछ भी अभी के लिए कुछ एक बार के लिए प्रेस कर रहा हूँ, मैंने ए प्रेस करा, तो जैसे ए प्रेस करा तो इसने क्या लिखा हुआ है, press W to show और। ये जो डब्ल्यू है ना, watch यूजेस, ये एक watch Mode होता है, वो एक पैकेज होता है जो इंटरनली आपकी एप्लीकेशन के अंदर डला होता है, वो चेक करता रहता है कि कितने आपकी एप्लीकेशन के अंदर चेंजेस हो रहे हैं, और जितने चेंजेस हो रहे हैं, जो लेटेस्ट वाली फाइल होती है ना उसी को ये रन करके दिखाता है। जैसा आप देख सकते हो जो लेटेस्ट फाइल कौन सी है हमारी, other dot test dot J S, तो इसी को रन करके दिखा रहा है। अब मैं चाहता हूं कि ये वाली फाइल ना सारी की सारी फाइल्स रन हो, तो इसने यहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ है watch यूजेस, तो कह रहा है ए प्रेस कर दो, सारे के सारे जितने भी टेस्ट केसेस है ना रन हो जाएंगे। ये मैं अभी आपको तीन चार बार करके दिखा, दिखा चुका हूं, एक बार फिर से करके दिखाता हूं। तो यहाँ पे देखो दोनों फाइल अब रन हो चुकी हैं, एक यूज। अच्छा, अब मैं यहाँ पे अगेन डब्ल्यू दबाता हूं। अब हमारे पास सेकंड ऑप्शन ये है F, to run only failed tests, but failed हमारे पास टेस्ट कुछ है नहीं। अगर मैं यहाँ पे सिंपली एफ दबा दूं तो ये बोल रहा है कि देखो भाई अभी फेल्ड कोई टेस्ट केस है नहीं आपके पास। तो मैं एक जबरदस्ती किसी एक टेस्ट केस को फेल कर देता हूँ। फॉर एग्जाम्पल जो other dot test dot JS वाली फ़ाइल है ना, इसमें Anil Sidhu की जगह पे मैं कर देता हूँ सिंपली अनिल कुमार, ठीक है? इसको मैं यहाँ पे सेव करता हूँ। जैसे मैंने इसको यहाँ पे सेव करा, डब्लू करा, और अब मैं करता हूँ एक बार के लिए test cases को रन। मैं सिंपली ए प्रेस करके रन करूँगा। रन नहीं हुआ, अब रन हो जाएगा, ठीक है? इसने बोला एक test case फेल हो गया। अब अगर मैं अगेन फिर से मैं यहाँ पे ए प्रेस कर दूं तो यहाँ पे इसने मुझे बताया कि देखो एक test case पास हुआ और तीन फेल हुए। बट मैं चाहता हूँ जो फेल्ड वाला है ना वही वाली फाइल रन हो, ऐप वाली रन ही ना हो। तो मैं एक बार डब्ल्यू करूंगा, मुझे Options दिख गए। फिर मैं यहाँ पे एफ प्रेस करूंगा और एफ प्रेस करा तो इसने मुझे क्या बताया, कहता भाई देखो एक test case फेल हुआ है और एक पास हुआ है, because इसने other dot test dot JS इसी फाइल को रन करा, इसको रन ही नहीं करा। अब इसको क्यों रन करा, क्योंकि यहां पे एक test case फेल हुआ, मैंने एफ प्रेस करा था इसीलिए, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अब मैं फिर से यहां पे डब्ल्यू प्रेस करता हूं और अगर मैं इसको ठीक कर दूं, यहाँ पे Anil Sidhu कर देता हूं, इसको सेव कर देता हूं इसको, तो हमारे पास इसके test case पास हो गई, ठीक है। अब मैं फिर से डब्ल्यू दबाता हूं और ऑप्शन के लिए। अगर मैं क्विट करना चाहता हूं, जो कि मैं बार बार कर भी रहा हूं, अगर मैं यहाँ पे क्विक क्यू दबा दूंगा तो मैं watch Mode से यानी कि टेस्टिंग वाली कमांड से बाहर आ जाऊंगा, ठीक है। अब टेस्ट, अब और चीजें हमें परफॉर्म करने तो अगेन मैं टेस्टिंग मोड के अंदर जाता हूँ और अब देखो अब मेरे पास एक ऑप्शन है पी का, ये कहता है पी प्रेस कर दो और उसके बाद में अगर आप फाइल नेम किसी स्पेसिफिक फाइल नेम या फिर फाइल नेम का फिल्टर अप्लाई करना चाहते हो तो वो कर सकते हो। मैंने यहाँ पे सिंपली करा प्रेस पी, जैसे मैं प्रेस कर पी दबाता हूँ तो कहता है टाइप करना स्टार्ट कर दो। मैं यहाँ पे सिंपली टाइप करना स्टार्ट करता हूँ अदर, देखो तो यहाँ पे अदर वाली फाइल आ गई। और अगर मैं इसको हटा के यहाँ पे लिखता हूँ simply dot test dot J S, तो मुझे दोनों फाइल दिख रही है ना, राइट। और अगर मैं यहाँ पे सिंपली लिखता हूँ अदर, तो इसने फिल्टर कर दिया। अब मान लो मेरे पास other one, other two, other form, other user नाम से होती तो फाइल्स मिल जाती और उनको मैं यहाँ पे रन करके देखता। अब मैं एंटर करूंगा तो ये वाली फाइल मेरी रन हो जाएगी, परफेक्ट, ठीक है। अब मैं एक स्पेसिफिक test case को रन करना चाहता हूं जिसके अंदर मैं यहाँ पे लिखूंगा अदर से पहले वन टू थ्री, इसको मैं यहाँ पे लिखता हूँ, ठीक है। और अब ऑप्शन पे जाता हूं मैं फिर से, और अब हम्म, हम्म, ऑप्शन पे जाऊंगा और मैं अब प्रेस करने वाला हूं सिंपली टी। जैसे मैं टी करूंगा कहता है test case का नाम लिख दो आप। मैंने यहाँ पे टी करा तो कहता है नाम लिखना स्टार्ट करो। मैं यहाँ पे जैसे ही अदर लिखना स्टार्ट करता हूँ तो इसने मुझे बताया कि आपके पास दो test cases हैं, एक तो other first React app case जो आप यहाँ पे देख पा रहे हो, और दूसरा one two three other testing app. इसने फिल्टर करना स्टार्ट कर दिया, राइट। अब मैं यहाँ पे सबको हटा के सिंपली लिखता हूँ वन टू थ्री, तो इसने एक ही test case फाइंड करा, एंटर करता हूँ तो इसको यहाँ पे इसने रन कर दिया। इसने बोला एक आपने स्किप कर दिया है, ऑल राइट। तो ये सारे हमारे पास Options होते हैं फाइल को फिल्टर करने के लिए, एक सिंगल फाइल को, एक सिंगल test case को रन करने के लिए, क्विट करने के लिए, watch करने के लिए, सारे test cases को रन करने के लिए, सारे के सारे Options बता दिए।
इनमें से आपसे इंटरव्यूज के अंदर भी पूछ सकते हैं कि किस तरीके से एक स्पेसिफिक फाइल को रन कर सकते हैं, watch Mode क्या होता है, क्विट कैसे कर सकते हैं watch Mode को। सो, काफ़ी इंपॉर्टेंट थी ये चीज़ें जो और आपको भी आने वाले ट्यूटोरियल्स के अंदर भी काम आएंगी, because अभी ना यहाँ पे आपको शॉर्टकट्स पता चल गए। ऑलराइट, और अगर आप लोगों ने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा, वीडियो को लाइक नहीं करा, कमेंट सेक्शन में फीडबैक नहीं दिया, तो प्लीज़ आप वो दो, बिकॉज आपके लिए देखो ये चीज़ें फ्री ऑफ कॉस्ट हैं, आपका कुछ नहीं जाना, बट मुझे थोड़ा सा मोटिवेशन मिलेगा और दो और लोगों तक वीडियो पहुंचेगी, बिकॉज आपने लाइक करा है तो गूगल का यूट्यूब का एल्गोरिथम इसी तरीके से काम करता है। और ये मेरा पेटीएम का डोनेशन नंबर है। Thank you so much.